The useful life of a certain brand of steel radial tire has been found to follow a normal distribution with mean 38,000 miles and standard deviation 3,000 miles. कोई स्पेसिफिक ब्रांड है जिसके टायर्स जो हैं, कोई भी एक टायर बनाने वाली कंपनी है, उसके टायर जब लोग इस्तेमाल करते हैं तो ऑन एन एवरेज वो टायर अड़तीस हजार माइल्स चलता है, ठीक है ना। टायर की एक जिंदगी होती है ना, एक लाइफ होती है। ऑन एन एवरेज अड़तीस हजार माइल्स चलता है। अब देखो टायर्स में ऐसा नहीं होता कि अड़तीस हजार माइल्स ही चलेगा, ज्यादा भी चल सकता है, कम भी चल सकता है, डिपेंडिंग कि किस रोड पर उसको चलाया गया है। कोई टायर हो सकता है कि बीच में डिफेक्टिव भी हो, डिफेक्टिव होने की सूरत में वो कम चलेगा। किस तरह चला है, कितनी स्पीड पे चला है, आराम से गाड़ी चले या नहीं, जो रोड था वो साफ सुथरा था या नहीं, है ना। इसमें, इसमें आपका जो एवरेज है वो अड़तीस हजार बन रहा है with a standard deviation of three thousand. Company ने बोल दिया कि भाई लगभग हमारे टायर्स अड़तीस हजार माइल चलते हैं। बहरहाल इसका मतलब ये नहीं है अड़तीस हजार माइल ही चलते हैं। अगर रोड साफ सुथरा होगा, ड्राइवर सही होगा, ठीक है ना, मस्ती कम होगी, सही से चलाता होगा, तो अड़तीस हजार से भी ज्यादा भी चल सकता है। और ड्राइवर ही अगर सही नहीं होगा, रोड सही नहीं होगा, ठीक है, मस्ती ज्यादा होगी, तो उससे कम भी चल सकता है। A dealer orders 500 tyres for resale. कोई डीलर है, डीलर <clears throat> इस कंपनी से टायर खरीदता है फैक्ट्री से और फिर अपनी दुकान पर बेचता है। उसने 500 टायर्स इस डीलर, इस डीलर ने उस कंपनी से 500 टायर्स खरीदे। अब सवाल आपसे ये पूछा जा रहा है हाउ मेनी टायर्स, यानी कि ये जो 500 टायर्स हैं इनमें से have a useful life between 41 and 35,000 miles. इसमें से कितने ऐसे टायर्स होंगे जिनकी जिंदगी पैंतीस हजार और इक्यालीस हजार के बीच होगी। अब देखो हमारे पास मीन अड़तीस है, स्टैंडर्ड डिविएशन तीन है। मीन में से एक बार स्टैंडर्ड डिविएशन माइनस करोगे तो कितना बनता है, और मीन में एक बार स्टैंडर्ड डिविएशन ऐड करो तो कितना बनता है। इसका मतलब within one standard deviation from mean हो गया, मीन से एक स्टैंडर्ड डिविएशन के अंदर अंदर के फासले में।
As per empirical rule, as per empirical rule अगर ये डेटा नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है तो एम्पेरिकल रूल का ये कहना है कि लगभग 68% चीजें मीन से एक स्टैंडर्ड डिविएशन के अंदर अंदर ही होती हैं। 68% था ना। अब अगर 500 टायर्स हैं तो 500 का 68% कितना होता है? 340। कहने का मकसद ये है कि 500 में से तकरीबन तकरीबन 340 टायर्स ऐसे होंगे जिनकी जिंदगी 35,000 और 41,000 माइल्स या उसके अंदर अंदर होगी। कैसे सर? Empirical rule. दूसरा वाला केस, दूसरे वाले केस में क्या हो रहा है? दूसरे वाले केस में 32,000 से लेकर 44,000 ना, तो अगर हम 38,000 की मीन में दो बार तीन तीन हजार ऐड करते हैं तो 44 पर ही पहुँचते हैं, और 38,000 में से दो बार तीन तीन हजार माइनस करते हैं तो 32 पर ही पहुँचते हैं। तो इसमें कौन सा रूल लग रहा है? 500 का कितना परसेंट? 95% कितना आएगा? इसमें से लगभग 475 टायर्स ऐसे होंगे कि जिनकी जिंदगी 32 और 44 के बीच होगी। समझ रहे हो? <clears throat> पहले दो पार्ट्स मैंने करे ना, अब अगले तीन पार्ट जरा सोचो और कोशिश करो कि खुद करो। <clears throat> सुनो सुनो सुनो, देखो पार्ट नंबर 3 जो है ना, उसका पार्ट नंबर 2 से ताल्लुक है। पार्ट नंबर 2 जो है ना, पार्ट नंबर 2, इसमें आपने क्या ढूंढा है? पार्ट नंबर 2 में आपने ढूंढा है, यार एक मिनट रुकना, हाँ अच्छा, अब देखो यहाँ पर, यहाँ पर आपने पार्ट नंबर 2 में, पार्ट नंबर 2 में जो कैलकुलेशन करी थी, आपने ये कहा कि 475 ऐसे टायर्स हैं जो 32,000 और 44,000 माइल्स के बीच में जिसकी लाइफ होगी, सही है ना? पार्ट नंबर 2 से, पार्ट नंबर 2 से सवाल के दूसरे वाले पार्ट से हम एक चीज ये कह सकते हैं कि कोई टायर या तो 32,000 से कम चलता होगा या 32,000 और 44,000 के बीच चलता होगा।
या चवालीस हजार से ज्यादा चलता होगा। देखो पार्ट नंबर टू में उससे मुझसे ये पूछा कि कितने टायर्स बत्तीस हजार और चवालीस हजार के बीच की रेंज में चलते हैं। भाई कुछ टायर्स ऐसे भी तो होंगे जो बत्तीस हजार से कम जिंदगी रखते होंगे, कुछ टायर्स ऐसे भी होंगे जो चवालीस हजार से ज्यादा जिंदगी रखते होंगे, और कुछ टायर्स ऐसे होंगे जिनकी जिंदगी बत्तीस और चवालीस हजार के दरमियान होगी। और पार्ट टू में empirical रूल के जरिए मैंने ये भी मालूम कर लिया कि बत्तीस और चवालीस हजार के बीच में जिंदगी रखने वाले चार सौ पिछहत्तर टायर्स हैं। तो अब अगर टोटल 500 टायर्स हैं, अगर टोटल 500 टायर्स हैं और उसमें से 475 टायर्स ऐसे हैं जिनकी जिंदगी बत्तीस और चवालीस हजार के बीच में, तो बकाया कितना बच गया? 25। इसका मतलब 25 टायर्स, कुल 25 टायर्स ऐसे होंगे जिनकी जिंदगी या तो बत्तीस हजार से कम होगी या चवालीस हजार से ज्यादा होगी। मैं वापस से अपनी बात को रिपीट करता हूं। हमने पार्ट टू में ये तो ढूंढ लिया था ना कि बत्तीस और चवालीस हजार के बीच में जिंदगी रखने वाले चार सौ पिछहत्तर टायर्स हैं। तो अब अगर टोटल 500 टायर्स है उसमें से 475 टायर्स की जिंदगी बत्तीस और चवालीस हजार के बीच में है, तो बच गए कितने? 25। उन 25 टायर्स की जिंदगी या तो बत्तीस हजार से कम होगी या तो चवालीस हजार से ज्यादा होगी। और कोई चीज हो सकती है? नहीं, तीन चीजें हो सकती है ना। टायर की जिंदगी बत्तीस हजार से कम, टायर की जिंदगी बत्तीस और चवालीस हजार के बीच में, टायर की जिंदगी चवालीस हजार से ज्यादा। ठीक है, तो आपने क्या किया, आपने अपने पास जो है इस तरह से इसको तीन हिस्सों में बांट लिया। अब ये नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड डेटा है और नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड डेटा का जो ग्राफ होता है वो सिमेट्रिकल होता है। सिमेट्रिकल का मतलब ये है कि जितना लेफ्ट पर होगा उतना राइट पर होगा, बटरफ्लाई शेप्ड होगा। अगर आपका आंसर ये आया है कि बत्तीस हजार और चवालीस हजार के बीच में चार सौ पिछहत्तर टायर्स हैं, तो जितने टायर्स बत्तीस हजार से कम वाले होंगे उतने ही चवालीस हजार से ज्यादा वाले होंगे। बिल्कुल सिमेट्रिकल चलता है, बिल्कुल सिमेट्रिकल चलता है। यहां पर जितनी चीजें उतनी ही यहां पर चीजें। तो लगभग टोटल पच्चीस है, पच्चीस के दो एक बराबर हिस्से करें तो तकरीबन तकरीबन साढ़े बारह, साढ़े बारह। टोटल पांच सौ होना चाहिए, पांच सौ में से चार सौ पचहत्तर तो बत्तीस हजार और चवालीस हजार के बीच में है। बाकाया कितने बच गए? पच्चीस। उस पच्चीस टायर के दो इक्वल हिस्से करें तो लगभग बारह से तेरह टायर्स ऐसे होंगे जिनकी जिंदगी बत्तीस हजार से कम होगी और बारह से तेरह टायर्स ऐसे होंगे जिनकी जिंदगी चवालीस हजार से ज्यादा होगी।
ठीक है? यानी कि पार्ट थ्री करने के लिए पार्ट टू का करना यहाँ पर लाजमी था। अब आप लोग पार्ट नंबर फोर और फाइव भी ट्राई करें। देखो, हम वापस से जरा सवाल का डेटा लिखते हैं और कुछ जनरल रूल लिखते हैं। एक तो हमने ये पढ़ा हुआ है कि मीन से एक स्टैंडर्ड डिविएशन के अंदर अंदर कितनी चीजें होती हैं? 68 परसेंट। मीन से दो स्टैंडर्ड डिविएशन के अंदर अंदर कितनी चीजें होती हैं? 95 परसेंट। हमारे सवाल में मीन कितनी है? थर्टी थर्टी एट थाउजेंड और स्टैंडर्ड डिविएशन कितनी है? थ्री थाउजेंड और टायर है कितने टायर्स? पाँच सौ। मैं यहाँ पर एक ग्राफ बनाता हूँ नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन का। सेंटर में यहाँ पे लिख देता हूँ थर्टी एट थाउजेंड ठीक है? सेंटर में मीन की वैल्यू लिख दी थर्टी एट थाउजेंड मीन में से एक स्टैंडर्ड डिविएशन माइनस करो तो कितना बनेगा? थर्टी फाइव थाउजेंड है ना? मीन में एक स्टैंडर्ड डिविएशन ऐड करो कितना बनेगा? फोर्टी वन थाउजेंड यानी कि 500 का 68 परसेंट पाँच सौ का 68 परसेंट कितना बनता है? हम्म?
Three forty.
थ्री फोर्टी इसका क्या मतलब है? इस थ्री फोर्टी का क्या मतलब था? कि तकरीबन 340 टायर्स वो होंगे जिनकी जिंदगी पैंतीस हजार और इक्यालीस हजार के बीच होगी। ये नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड डेटा है और ये बिल्कुल सिमेट्रिकल होता है। हमें ये पता है कि 68 परसेंट डेटा मीन से एक स्टैंडर्ड डिविएशन के अंदर अंदर की रेंज में होता है। यानी कि हमें ये पता है कि पैंतीस हजार से लेकर इक्यालीस हजार के बीच में 340 टायर्स होंगे। तो क्या हम ये कह सकते हैं कि पैंतीस हजार से अड़तीस हजार के बीच 170 और अड़तीस हजार से इक्यालीस हजार के बीच भी 170 टायर्स होंगे। देखो ना वो क्या हो रहा था, अड़तीस में से तुम एक बार तीन हजार माइनस कर रहे थे और अड़तीस में एक बार तीन हजार ऐड कर रहे थे, तुम्हारी टोटल रेंज तुम कह रहे थे पैंतीस से इक्यालीस, उसमें तीन सौ चालीस चीजें हैं।
तो अगर उसका आधा आधा कर दे, क्योंकि ये डेटा सिमेट्रिकल होता है, तो देखो पूरे में 340, लेकिन आधे में 170 और इस आधे में 170, बिल्कुल सिमेट्रिकल होता है ना। अगर पैंतीस हजार से इक्यालीस हजार के बीच में 340 टायर्स हैं और सेंटर अड़तीस हजार है इस ग्राफ का, तो 35 से 38 के बीच में 170 होंगे और 38 से 41 के बीच में 170 होंगे। ये क्लियर हो गया? कोई मसला तुम्हें? कोई मसला नहीं, किसी को कोई मसला नहीं है ना। अब दूसरी प्रॉपर्टी पर आओ। दूसरी प्रॉपर्टी के हिसाब से 500 का 95% कितना बनता है? 475। 475 टायर्स किसके बीच में होंगे? बत्तीस हजार और 44,000। बत्तीस हजार और 44,000 कैसे आया? मीन में दो बार स्टैंडर्ड डिविएशन माइनस किया और मीन में दो बार स्टैंडर्ड डिविएशन ऐड किया। पैंतीस हजार से पीछे आएगा बत्तीस हजार, इक्यालीस हजार के आगे आएगा चवालीस हजार। अब ये यहाँ से यहाँ तक, ये जो अब ग्रीन मैंने लाइन बनाई है, ये बत्तीस हजार से शुरू हो रही है और चवालीस हजार पर खत्म हो रही है। ये पूरी रेंज जो है इसमें कितने टायर्स आ रहे हैं? 475। यही है ना हमारा empirical रूल, ठीक है। अब इसके भी बीच में से दो बराबर अगर हिस्से कर दिए जाएं तो बत्तीस हजार से लेकर अड़तीस हजार का एक हिस्सा सेंटर से बत्तीस हजार की तरफ और सेंटर से चवालीस हजार की तरफ, चार सौ पिछहत्तर के दो टुकड़े करो, 237.5, 237.5। इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब हुआ कि अड़तीस हजार और चवालीस हजार के बीच में लगभग 237.5 और बत्तीस हजार और अड़तीस हजार यानी कि मीन से बत्तीस हजार के बीच में भी 237.5 टायर्स होंगे, है ना? क्योंकि जो टोटल है उसके दो एक बराबर हिस्से करे गए हैं। बात समझ में आ रही है? अब हम देखते हैं हमसे क्या पूछा गया था। हमसे ये पूछा गया था कि कितने ऐसे टायर्स होंगे जिनकी जिंदगी इक्यालीस हजार और चवालीस हजार के बीच होगी। यानी कि हमसे जो पूछा गया था ना, वो ये पूछा गया था, सिर्फ ये वाला हिस्सा।
अब क्या करेंगे बताओ? मैं वैसे कर कर बताता हूँ, हम करेंगे ये कि 237.5 ये वो टायर्स हैं जिनकी ज़िंदगी अड़तीस हज़ार और चवालीस हज़ार के बीच है। इसमें से मैं माइनस कर दूँगा 170 ये वो टायर्स हैं जिनकी ज़िंदगी अड़तीस हज़ार और इक्यालीस हज़ार के बीच है। माइनस करो कितना आता है? सिक्सटी सेवन पॉइंट फाइव ये वो टायर्स होंगे जिनकी ज़िंदगी इक्यालीस हज़ार और चवालीस हज़ार के बीच होगी। एक मिनट दे देना। ठीक है? ये वो टायर्स हैं जिनकी ज़िंदगी इक्यालीस हज़ार और चवालीस हज़ार के बीच होगी। अच्छे से इसको देखोगे तो समझ।